दोस्तों यह है Infinix 12 Turbo अब इस फोन के अंदर कुछ ऐसे से फीचर्स हैं कि लोगों का ध्यान इसके उपर जरूर जाता है इसके अंदर MediaTek का Helio G96 प्रोसेसर है जिसके Enter2 Benchmark की स्कूर 3,45,000 के उपर है तो आज इस फोन के अंदर हम लोग दोस्तों BJMAI का टेस्ट करने वाले हैं और वीडियो शुरू होने से पहले ही मैं आपको बता दू कि इस फोन के अंदर दोस्तों अभी जो 47% बैटरी है स्क्रीन पर आप देख सकते हो और 8 बच के 5 मिनाट हो रहे हैं और आपको दोस्तों एक चीज़ और बता दू इसके अंदर जो मैं गेम खेल रहा हूं वीडिय करना अपने सब्सक्राइबर के सारे कोमेंट करते हैं दोस्तों सबसे पहले तो बीजे मैं इसके अंदर ओपनिंग टाइम मैं आपको दिखा देता हूं काफी असान था 15 से 20 से के अंदर जो है गेम ओपन हो जाता है और सेटिंग्स के अंदर ग्राफिक्स में चलते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं स्मूथ पर अल्ट्रा की गेमिंग करने को में ऑप्शन मिलता है और एच्डी हाई तक यह मैक्स जाता है उसके उपर नहीं जाता है बैलेंस के ऊपर भी यहां पर जो अल्ट्रा को ऑप्शन देखने को मिल जाता है जायरुस को बेगर सब में हमारे स्टाट हो चुका है और गेम का जो यहां पर ओपनिंग टैम है टीडियम का वो थोड़ा सा ज्यादा लग रहा था मेरे को सुरू सुरू में लेकिन वह ऐसा इसलिए हुआ था कभी कभी नेटवर्क की वैसे हो जाता है बाकि मैंने इस फोन के अंदर और भी दिनो नॉर्मल रखी है ज्यादा फास्ट नहीं कर रखा तो नॉर्मल में पता चल जाएगा फोन के अंदर स्मूथनेस कैसी है अब डिस्प्ले एमुलेट तो है लेकिन फास्ट रीफ्रेस रेट होना चीए था अगर गेमिंग लोगों के लिए बनाया गया इस फोन को तो लेकिन इसके अंदर जो है लेक देखना को मिलता है आधा एक घंटे के स्क्रीन रिकॉर्डिंग करोगे तो फोन अच्छा खासा हीट हो जाता है और दोस्तों सजेश्ट करूंगा अगर आपको केवल नॉर्मल गेमिंग करनी है तो उसके लिए फोन काफी अच्छा है लेकिन स्क्र करनी होगी अगर आप स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते है उसके अंदर तो लेकिन यहां पर देख सकते हो टीडियम का गेमप्ले हमारा कंप्लीट होगी है काफी अच्छे से यहां पर जो है फ्रेम्स मैं आपको दिखाता हूँ इरेंगल में कैसा होता है जब हम लोग जो है लेंड करते हैं दोस्तों तो काफी अच्छे अच्छे फोन जो है नीचे का जो फ्रेम्स है नीचे की जो दुनिया है वो लोड नहीं कर पाते है उस वएसे गेमिंग में दिक्कत आती है लोग को तो इस फोन के अंदर देखते हैं कि नहीं यहां पर आप सब कुछ देख सकत लेकिन लंबे समय के लिए नहीं क्योंकि मीडिया टेक का हीलियो जी 95 प्रोसेसर जो आया था उसके जैसा ही है यह जी 96 इसके अंदर भी हीटिंग इसूज है फोन हमारा हीट होता है खेलते टाइम स्क्रीन रिकॉर्ड करते टाइम तो कुछ जाद ही होता है यहां पर देख स में थोड़ा सा डिक्रीज देखनों को मिलता है लेकिन इतना नहीं है कि फोन जो है दिक्कत दें यहां पर देख सकतो केमरे की तरफ अभी हीट हो रखा है फोन और डिस्प्ले के साइट भी हीट हो रखा है ब्राइटनेस 50% से कम रखके खलोगे तो कोई दिक्कत नहीं आए